हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद कर रहा हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपका वापस से स्वागत करता हूँ जेई पे जी सी। तो मैं हूँ Arpit Ahmad from a very free platform, जहाँ पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub.com। तो पिछली वीडियो में हमने देखा था S N one, S N two के बारे में बहुत अच्छे से ख़त्म किया था और वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, आगे आपको लगेगा। अब दो चीज़ें और होती है, एलिमिनेशन, ठीक है, तो एलिमिनेशन के बारे में थोड़ा और देखेंगे कि E one E two mechanism क्या होती है, मतलब कि एलिमिनेशन मेथड। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि एलिमिनेशन मेथड में कितनी चीज़ें। तो चलिए अब एलिमिनेशन के बारे में समझते हैं। यहाँ पर होगा क्या, नाम से ही समझ में आ रहा है कि कोई ना कोई चीज निकलेगी, ठीक है। Elimination reaction या फिर एलिमिनेशन मेथड या फिर प्रोसेस मैकेनिज्म, कुछ भी समझ लो, ठीक है। There are two mechanism of elimination. कौन कौन सी होती है? एक होती है आपकी ई टू, एक होती है आपकी ई वन। अब ई टू पहले क्यों लिखा सर? क्योंकि ई टू अपन पहले भी देख चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको बोल सकता हूँ अल्फा बीटा एलिमिनेशन मेथड, और ई वन भी आप पहले देख चुके हो जिसमें अपन ने डिहाइड्रेशन पढ़ा, ठीक है। अब इसको थोड़ा गौर से समझते हैं कि चलता क्या है भाई इन सब में। चलो आ जाओ समझते हैं। सबसे पहला है base removes a proton from beta carbon atom while the halogen atom leaves from alpha carbon resulting in the formation of pi bond. Such elimination are also called beta elimination. और ये कौन सी है आपकी? ये है आपकी E2 मैकेनिज्म। समझते हैं अच्छे से। देखो E2 एलिमिनेशन में क्या होता है, अगर मेरे पास ऐसा दिख रहा है C H three, C H, यहां पर एक H होगा, यहां पर एक H होगा, और यहां पे जुड़ा हुआ है आपका, लेके चलते हैं कोई हेलोजन ही है, ये आपका हेलोजन है, ठीक है। यहां पर H होगा, यहां पर एक H होगा, बढ़िया एकदम चिल मामला। चलो अब देखो यहाँ पे, अब यहां पर बात कुछ यूं है कि जिस फंक्शन, जिस कार्बन से फंक्शनल ग्रुप डायरेक्टली अटैच होता है तो उसको अपन क्या बोलते हैं, अल्फा कार्बन। इसको हम बोलते हैं अल्फा कार्बन, राइट। और जिस कार्बन से, जिस अल्फा कार्बन से डायरेक्टली अटैच एक कार्बन है उसको अपन क्या बोलते हैं, बीटा कार्बन। तो ये हो गया मेरा बीटा कार्बन, ठीक है। अब सुनो, जो हाइड्रोजन अल्फा हाइड-, अल्फा कार्बन के पास होंगे तो उनको क्या बोलते हैं, उन हाइड्रोजन को हम बोलते हैं अल्फा हाइड्रोजन्स। बढ़िया, ठीक है। सबसे पहले नेमिंग जान लो क्या क्या होता है, है ना, तो और इजी हो जाएगा। ये क्या होंगे आपके अल्फा हाइड्रोजन, ये भी क्या होगा आपका अल्फा हाइड्रोजन, बहुत क्लियर है ये तो। चलो अब बीटा वाले कार्बन के पास जो हाइड्रोजन होंगे उनको क्या बोलेंगे, बहुत अच्छा, बीटा हाइड्रोजन। क्या होगा, बीटा हाइड्रोजन। ये भी क्या होगा आपका बीटा हाइड्रोजन।
ऐसे, ठीक है। अब यहां पर बात क्या होती है, देखो जो ई टू मैकेनिज्म होती है आपकी वो कुछ कंडीशंस में होती है। सबसे पहला तो ये आपकी सेम होती है एस एन टू टाइप की, जैसे एस एन टू मैकेनिज्म हो रही थी ना, एस एन टू रिएक्शन थी, वो भी क्या थी आपकी टू डिग्री, मतलब वहां पे रेट ऑफ रिएक्शन दो चीजों पर डिपेंड करता था, सेम है, ठीक है। तो same as, same as S N two reaction, ठीक है। वो आपकी क्या थी, यूनिमोलिकुलर थी, क्या थी, बायोमोलिकुलर थी, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये एस एन टू मैकेनिज्म भी क्या होती है, one step reaction, one step reaction, एक ही स्टेप में सब काम हो रहा होता है। अब जो इंपॉर्टेंट चीज है आपके लिए वो क्या है, I am P, ठीक है। वो क्या है, ये जो ई टू मैकेनिज्म है ये कब होती है, ई टू प्रोसेस, जब आपका स्ट्रॉन्ग बेस हो। स्ट्रॉन्ग बेस होना एकदम इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा हो सकता है आपका, N A N H two, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग, ठीक है, ये काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। या फिर मैं बोल सकता हूं आपका अल्कोहलिक के ओ एच, ये भी, ठीक है। तो ये जो अगर दो आपको कहीं पर भी दिख गए या फिर स्ट्रॉन्ग बेस दिख गया, आप हमेशा क्या कराओगे, यहां पे एलिमिनेशन मेथड कराओगे। समझ में आ गया, इतना क्लियर है ना? तो ये चीज आपकी होनी ही होनी चाहिए, वरना इसके बिना वो नहीं होगी प्रोसेस। क्लियर है, समझ गए? चलो अब यहां पर होता क्या होगा वो और समझो। देखो अब अगर मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे इस एक रिएक्शन ले रहा हूं कुछ, देखो ऐसा सी एच थ्री सी, यहां पर एक एच है, ये एक एच है, और यहां पर एक हाइड्रोजन, यहां एक हाइड्रोजन, और ये आपका हेलोजन है, ठीक। अब होता क्या है, ध्यान से समझना, यहां से क्या होगा, एक बेस आएगा, जो बेस है मान लो ओ एच माइनस नाम का एक बेस आ रहा है, वो डायरेक्टली अटैक किस पे करेगा, इस वाले हाइड्रोजन के ऊपर अटैक करता है, ठीक है। जैसे ही वो अटैक करेगा तो यहां से क्या निकल जाएगा, हाइड्रोजन निकल जाएगा, ठीक है। जैसे ही हाइड्रोजन निकलता है तो ये वाला जो बॉन्ड आपको दिख रहा है, कौन सा बॉन्ड, ये वाला जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होता है, ठीक है, क्योंकि खाली हो रहा है ना, और क्योंकि अब कार्बन के पास पांच बॉन्ड हो जाएंगे, अगर यहाँ डबल बॉन्ड आ गया तो वो क्या करता है, ये वाला हाइड्रोजन जो वाला हेलोजन है यहां से ये निकल जाता है। तो इसको ही क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ई टू प्रोसेस, ठीक है। तो देखो कैसा हो जाएगा। अब यहां पे आपको क्या-क्या देखने को मिल रहा है, एक डब्बे में अपन सीख लेते हैं, ध्यान से देखना। ऐसा क्या-क्या हुआ, क्या-क्या हुआ, यहां से ये वाला बॉन्ड टूट रहा है तो मैं ऐसे लिख दूं सी एच थ्री सी, यहां से क्या हो रहा है, ये वाला बॉन्ड टूट रहा है, ऐसा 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 एच, ठीक है, ये वाला बॉन्ड बन रहा है ऐसा ऐसा डैश, ये वाला बॉन्ड पहले से था, ठीक है, ये देखो यहां पर हाइड्रोजन पहले से है, ये भी हाइड्रोजन पहले से है, कोई दिक्कत नहीं, और एक बॉन्ड ये टूट रहा है, कौन सा बॉन्ड टूट रहा है, ये वाला, ठीक है, ये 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 ये, तो एक बॉन्ड टूट रहा है, एक बॉन्ड बन रहा है, और यहाँ पे क्या बन रहा है, ये वाला जो है हेलोजन है ये निकल के जा रहा है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा, यहां से हो रहा है बॉन्ड ब्रेकिंग, बॉन्ड ब्रेकिंग, ठीक है, ये वाला बॉन्ड क्या हो रहा है, bond formation, bond formation. Similarly यहां से क्या हो रहा है, ये भी क्या हो रहा है, bond breaking, breaking of bond हो रहा है, ठीक है। तो ऐसी ट्रांजिशन स्टेट आपको देखने को मिलती है, और फिर आपको क्या पता चलेगा कि यहां पे आपकी क्या बन गई, अल्कीन बन गई। बना दो C H three single, C H बचा डबल, और ये आपका सी एच टू बचा, यही बनेगा, यही बनेगा, ठीक है। तो ये जो मैकेनिज्म है, यहां पर क्या हो रहा है, देखो अल्फा से क्या निकला, हेलोजन निकला, बीटा से क्या निकला, हाइड्रोजन निकला, तो इसी को बोलते हैं अल्फा बीटा एलिमिनेशन मेथड या फिर बीटा एलिमिनेशन मेथड या फिर डीहाइड्रोहेलोजिनेशन या फिर ई टू मैकेनिज्म। इतने सारे नाम है, कुछ भी बोल सकते हो। क्लियर है, समझ में आया इतना? चलो अब एक और चीज पूछता हूं आपसे, फिर अपन आगे चलेंगे। इतना लिखो फिर देखते हैं। चलो अब मैं आपसे एक चीज पूछता हूं, ठीक है। अगर मान लो आपके पास जो बीटा हाइड्रोजन है वो दो प्रेजेंट है, जैसे कि एग्जाम्पल के साथ अगर मैं चलूं तो देखो ऐसा कि सी एच थ्री है, यहां पर सी एच है, यहां पर भी सी एच थ्री है, ठीक है, और यहां पर आपका जुड़ा हुआ है एक सी एच फिर से, यहां पर हेलोजन है और यहां पर भी सी एच थ्री है, ऐसा, ठीक है। कितने होगा, एक दो तीन चार, बिल्कुल सही, सब बैलेंस है। यहां पर एक हाइड्रोजन लगा दो, ऐसा, क्लियर है, ठीक। अब मैं आपके साथ डाल रहा हूं एक स्ट्रॉन्ग बेस की प्रेजेंस में। कौन सी बेस? ए स्ट्रॉन्ग बेस। ये देखो, ये हो गया मेरा strong base, strong base. Example मान के चलते हैं, मैंने आपका डाला है सोडामाइड, क्या बोलते हैं उसको, N A N H two. Similarly same एक और प्रोसेस कराई मैंने, यहां पे क्या होगा, N A N H two डाल दिया। क्लियर है? थोड़ा सा अपन हाईलाइट कर लेते हैं इन चीजों को कि देखो यहां पर भी आपके पास क्या दिख रहा है, बीटा हाइड्रोजन्स, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि इसके बगल में भी क्या है, ये बीटा हाइड्रोजन्स दिख रहे हैं, है ना। और यहां पर आपको क्या दिख रहा है, अल्फा के ऊपर हेलोजन दिख रहा है, ये वाला हेलोजन। अब आप बोलोगे सर दो चीजें हो सकती हैं, बिल्कुल दो चीजें हो सकती हैं। देखो क्या हो, पहली बार में ये वाला हाइड्रोजन निकल जाए और ये वाला हेलोजन निकल जाए। इस होता क्या है, न्यूक्लियोफाइल आएगा, न्यूक्लियोफाइल आएगा, वो इस हाइड्रोजन पे अटैक करेगा। सिमिलरली यहां से भी न्यूक्लियोफाइल आएगा, ठीक है। तो एक हाइड्रोजन को मैं ओपन कर देता हूं आप सभी के लिए, ठीक है, तो आपको अच्छे से दिखेगा, ध्यान से देखना। ये मैं एच टू लिख रहा हूं और यहां पे मैं यहां पे एक हाइड्रोजन लगा दे रहा हूं, ऐसा हाइड्रोजन, ठीक है, तो और अच्छे से समझ में आएगा। आप ध्यान से देखो क्या हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल आएगा, पहली बार पे इस पे अटैक किया, ठीक है, जैसे ही अटैक किया तो इसको लेके चला गया हाइड्रोजन को, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, ये वाला हाइड्रोजन निकल जाएगा, राइट। तो कैसा बन रहा है देखो, ऐसा बन सकता है C H three सिंगल बॉन्ड सी, यहां पर हो गया डबल बॉन्ड, हाइड्रोजन तो हट गया, यहां पर सी एच थ्री और ये बचेगा सी एच और ये सी एच टू। क्लियर है ना, ऐसा बन सकता है ना। क्या हुआ, ये वाला हाइड्रोजन गया, पहला वाला हाइड्रोजन, ठीक है। चलो अब दूसरे में बात करते हैं, ये भी तो पॉसिबिलिटी है कि इसको ना लेके वो इसको लेके जाए। कैसा बनेगा, C H three single C, इसके पास हाइड्रोजन पहले जैसा ही रहेगा तो हाइड्रोजन यहां लिख दे रहा हूं, और इसके ऊपर सी एच थ्री है, ठीक है। फिर क्या हुआ, ये single bond, single bond, C H. अब ये वाला हाइड्रोजन जब निकला, इसने बॉन्ड की शिफ्टिंग कहां पे करी होगी, यहां पे करी होगी, ठीक है। तो एक को ब्लैक पेन से बता रहा हूं, तो ये मेरा यहां पे देखो बॉन्ड की शिफ्टिंग इधर हुई होगी और ये वाला हाइड्रोजन निकल, ये हेलोजन निकल गया होगा। सिमिलरली यहां पे क्या हुआ होगा, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट हुआ होगा, फिर हेलोजन निकला होगा, ठीक है। दो अलग अलग प्रोसेस है, ये याद रखना है ना। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, जब बॉन्ड की शिफ्टिंग यहाँ पे होगी तो डबल हो जाएगा ये, और यहाँ पे सी एच टू बचेगा सिर्फ, ठीक है। तो आपको दो चीजें मिल रही है, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन, एक और कहां गया, अरे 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 <laughs> एक और कहां गया, ये वाला हाइड्रोजन नहीं है, ये वाला हाइड्रोजन, ठीक है। यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा और ये सी एच टू होगा, बिल्कुल सही, इसलिए मैंने गिन लिए थे। सो यहाँ पे सेम है, एक दो तीन चार पाँच, बढ़िया एकदम। अब बताओ कौन सा वाला मेजर होगा, कौन सा वाला माइनर होगा, कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो यहां पर अपन को क्या देखना है, मैंने आपको पहले भी बताया है, अगर आपको ऐसी चीजें दिख रही हैं तो आप हमेशा अल्कीन के ऊपर ऐसे डब्बा बनाना, ये बॉक्स बनाया, ठीक है, यहां पे अल्कीन के बनाओ, यहां पे मैंने बॉक्स बनाया, और ये देखो सबसे ज्यादा सब्सटीट्यूटेड अल्कीन कौन सी है, सबसे ज्यादा सब्सटीट्यूटेड अल्कीन कौन सी है। देखो सर यहां से सिर्फ डायरेक्टली अटैच एक ही कार्बन है, यहां पर अगर अल्कीन की बात करूं तो अल्कीन के ऊपर तीन अलग-अलग कार्बन जुड़े हुए हैं, मतलब कि मैं बोल सकता हूं तीन सब्सटीट्यूशन है, तीन सब्सटीट्यूशन है। तो सबसे ज्यादा सब्सटीट्यूटेड अल्कीन क्या होती है, मोस्ट स्टेबल। तो याद रखना ये आपका क्या होगा, ये होगा आपका मेजर प्रोडक्ट, मेजर प्रोडक्ट, और ये क्या होगा आपका माइनर प्रोडक्ट। और माइनर को अपन ज्यादातर क्या बोलते हैं, हॉफमैन, और मेजर को सिटजिफ बोलते हैं। सबसे ज्यादा जहां पे सब्सटीट्यूटेड होती है अल्कीन वो सिटजिफ होती है, और ये हॉफमैन होती है, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। तो देखो याद रखना क्या करोगे, सबसे ज्यादा आप सब्सटीट्यूटेड अल्कीन ही बनाओगे। तो याद रखिएगा ये वाला हाइड्रोजन निकलेगा, ये वाला हाइड्रोजन निकलेगा, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा और फिर यहां से हेलोजन निकलेगा। तो सबसे पहले न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है, फिर आपका कौन निकलता है, दूसरा फंक्शनल ग्रुप निकलता है या फिर एक्स निकलता है। क्लियर है। चलो अब नेक्स्ट देखो, अगर मैं एनर्जी प्रोफाइल की बात करता हूं तो यहां पे हमें क्या पता चलता है, ये है मेरे रिएक्टेंट्स, ये हो गए मेरे रिएक्टेंट्स, इनकी एनर्जी अभी ठीक ठाक है, अभी चालू ही हुई है रिएक्शन, ठीक है। ये मेरे रिएक्टेंट्स हैं, जैसे ही मैंने क्या किया, इसकी एनर्जी अभी देखो, एनर्जी मैं मान के चल रहा हूँ इसकी अभी एनर्जी है टेन, इसकी मैं मान के चल रहा हूँ अभी टेन है। जैसे ही रिएक्शन हो रही है तो आपकी एनर्जी बढ़ रही है, एनर्जी बढ़ रही है, एनर्जी बढ़ रही है, तो यहाँ पे आपको मिलता है एक ट्रांजिशन स्टेट। ट्रांजिशन स्टेट में क्या होता है, देखो ये रहा आपका न्यूक्लियोफाइल, ये रहा आपका न्यूक्लियोफाइल जो कि अटैक किसके ऊपर कर रहा है, देखो हाइड्रोजन के ऊपर अटैक कर रहा है, राइट। जैसे ही वो हाइड्रोजन के ऊपर अटैक करेगा, ये वाला बॉन्ड इधर बनने, बनाने का स्टार्टिंग होगा और ये वाला चीज निकल जाएगी, ब्रोमीन यहाँ से सब्स्टिट्यूट हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, मतलब रिमूव हो जाएगा, सब्स्टिट्यूट नहीं होगा, ठीक है, ये निकल जाएगा। तो इसकी एनर्जी अगर मैं देखूं तो इसकी एनर्जी अभी कितनी हो गई, मान के चलता हूं मैं ये जो एनर्जी है अब इसकी हो चुकी है बीस, ट्वेंटी। अब क्या हुआ, ट्रांजिशन स्टेट की एनर्जी काफी ज्यादा है और किसी भी चीज़ की अगर रिएक्शन मतलब एनर्जी ज़्यादा होती है किसी भी प्रोडक्ट की या फिर किसी भी इंटरमीडिएट की, तो वो अनस्टेबल होता है। वो अपने आप को स्टेबल करने के लिए क्या करेगा, वो अपने आप को स्टेबल करने के लिए बॉन्ड के फॉर्मेशन करेगा और एनर्जी होगी लो, तो ये बन जाएगा आपका फाइनल प्रोडक्ट। और हम देख पा रहे हैं कि बिल्कुल सही प्रोडक्ट की जो एनर्जी है वो रिएक्टेंट और इंटरमीडिएट से भी कम है, मान के चलता हूं फाइव है, तो बिल्कुल जो प्रोडक्ट होगा वो आपका ज़्यादा स्टेबल होगा इन दोनों से। रिएक्शन क्यों हो रही है, क्योंकि रिएक्टेंट की ही एनर्जी थोड़ी सी ज़्यादा है, क्योंकि हम ही इसको रिएक्शन कराना चाह रहे हैं। O H minus is nucleophile, B R आपका फंक्शनल ग्रुप के तौर पे जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब जैसे ही रिएक्शन हो रही है तो एनर्जी काफ़ी ज़्यादा हो गई, एनर्जी किसी भी चीज़ की ज़्यादा है तो वो अपने आप को स्टेबल होने के लिए चाहेगा। आप हमेशा एक चीज़ को याद रखना कि अगर किसी भी चीज़ की, किसी भी केमिकल रिएक्शन की एनर्जी ज़्यादा है, in chemical reaction, chemical reaction if compound have high energy, ठीक है, तो वो क्या होता है, स्टेबिलिटी उसकी कम होगी, तो स्टेबिलिटी उसकी क्या होगी, कम होगी, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर स्टेबिलिटी ज्यादा तो एनर्जी कम, एनर्जी ज्यादा तो स्टेबिलिटी कम, तो उल्टा होता है दोनों का, ठीक है, समझ में आ गया। तो इस बात को थोड़ा सा याद रखना। और हम देख पा रहे हैं कि ट्रांजिशन स्टेट की एनर्जी काफी ज्यादा दिख रही है कंपैरिजन टू दोनों के, तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, अनस्टेबल है ना, प्रोडक्ट के साइड पे जाएगा, वो आगे हो जाएगी, ठीक है। तो ये सब कहानी है। अब ई टू में क्या हो रहा है, स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए, जैसे कि आपका के ओ एच हो सकता है, सोडामाइड हो सकता है, एथेनॉइड हो सकता है, ठीक है, ये सब चाहिए आपको, चाहिए ही चाहिए। फिर क्या होगा, आपका ट्रांजिशन स्टेट बनता है, उसमें बॉन्ड का फॉर्मेशन, बॉन्ड का ब्रेकडाउन होता है, समझ में आ गया इतना, ठीक है। चलिए, तो ये आपकी एलिमिनेशन हो गई। नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे क्या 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 हो रहा है। काइनेटिक कौन सा होता है, ये सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक होती है। मैकेनिज्म कौन सी होती है, सिंगल स्टेप मैकेनिज्म होती है। Identity, identity of R group, more substituted halide react faster, जितना ज्यादा सब्स्टिट्यूटेड होगा हैलाइड उतना तेज रिएक्शन होगा। मतलब कि मैं बोल सकता हूं अगर ऐसा है सी एच थ्री, ये सी, सी एच थ्री और ये सी एच थ्री, यहां पर एक्स है, जितना ज्यादा सब्स्टिट्यूटेड होगा उतने तेजी से रिएक्शन होगा, ऐसा बोलना चाह रहे हैं वो। क्लियर है, समझ में आ गया। रेट क्या है, देखो रेट आपका दिख रहा है R three C X, R two C X, मतलब कि सबसे पहले टर्शरी, सेकेंडरी एंड प्राइमरी, ये है, वैसे भी ई टू है। क्लियर है, समझ गए। अब देखो strength of base, stronger base होगा तो फेवर करेगा रिएक्शन को, मैंने आपको अभी बताया था। Leaving group, better leaving group leads to the faster reaction, rate of reaction ज्यादा अच्छे से हो जाएगी। ठीक है, type of solvent favoured by polar aprotic solvent. यार अपन सब पढ़ते आए हैं कि E two is almost similar to S N two, और एस एन टू किस में होती है, एप्रोटिक में होती है। क्लियर है यहां तक, समझ में आ गया। अब बात करते हैं अपना नेक्स्ट जो है ये वाला E one mechanism. E one mechanism को आप ना बहुत बार पढ़ चुके हो और अच्छे से भी जानते हो। जब आपने अल्कीन की प्रिपरेशन पढ़ी थी ना डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल से, तो वहीं से आपने ये सीख लिया था। चलो मैं आपको बताता हूं, ध्यान से देखिएगा। चलिए आइए, the E one reaction proceed via two step mechanism. Okay, जैसे कि एस एन वन थी। Okay, the bond to the leaving group breaks first before the pi bond is formed. The slow step is unimolecular involving only the alkyl halide. Same S N one में क्या था, सिर्फ अल्काइल हैलाइड को देख रहे थे, न्यूक्लियोफाइल को अपन नहीं देख रहे थे। आप थोड़ी सी बातें कर लेते हैं, आइए चलिए। देखो अगर मैं क्या कह रहा हूं, मेरे पास ऐसा जुड़ा हुआ है, सी एच थ्री है और यहाँ पर ऑक्सीजन है और यहाँ पर एक हाइड्रोजन है। ओके, यहाँ तक क्लियर मामला। चलो अब ध्यान से देखो, अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे सबसे पहले होता है प्रोटोनेशन। अब क्या होगा, सबसे पहले देखो क्या लिखा है, यहाँ पर ब्रेक होता है फर्स्ट, पहले ब्रेक होगा, लीविंग ग्रुप आएगा, ब्रेक करेगा फर्स्ट, देन फाइव वन का फॉर्मेशन होगा। अब जैसे कि मान लेता हूं मैं यहां से हाइड्रोजन आया, हाइड्रोजन आया, हाइड्रोजन इज अ न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल। चलो यहां पे अगर मैं बात कर रहा हूं कि इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर ई प्लस होता है, न्यूक्लियोफाइल के ऊपर नेगेटिव होता है। अब यहाँ पे होगा प्रोटोनेशन। सबसे पहले तो प्रोटोनेशन होगा तो ध्यान से देखना, ये जो ई है ये मतलब आपका जो आ रहा है ये इसके ऊपर अटैक करेगा लोन पेयर के ऊपर। क्या बनाएगा, ये बनाएगा आपका ऐसा सी एच थ्री ओ, यहां एक हाइड्रोजन और यहां एक हाइड्रोजन, दोनों हो गए। जैसे ही ये आएगा तो आप ध्यान से देखो क्या होने वाला है, यहाँ पे H two S O four की मदद से आ रहा है ये एच प्लस, ठीक है, H two S O four के कारण आ रहा है यहाँ पे एच प्लस, ठीक है। चलो अब देखो तो ये प्लस वो बन जाएगा, क्यों, ऑक्सीजन कभी भी तीन बॉन्ड नहीं बनाता, दो ही बॉन्ड बनाता है, बहुत बड़े अच्छे से पता है आपको। ये पहली स्टेप हो गई। अब यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले ये निकलेगा, माइनस एच टू ओ बना लेगा, बचा क्या यहाँ पे सी थ्री सी थ्री प्लस, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, formation of carbocation, formation of carbocation बन गया, फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन। अब अगर मैं रिएक्शन कराऊंगा कोई भी, कोई भी न्यूक्लियोफाइल के, मान लो यहां पे सी एल माइनस आया, बी आर माइनस आया, कुछ भी आया, तो वो क्या बना लेगा, डायरेक्ट इस पे आकर अटैक करेगा C H three C L या फिर सी एच थ्री बी आर बन जाएगा। ये तो पढ़ा हुआ है ना, कितने अच्छे से पढ़ाया था यार, कितने अच्छे से पढ़ाया था, ठीक है, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, न्यूक्लियोफिलिक। अब एक और चीज, मान लो, मान लो पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन बताना है तो सी एच थ्री है, सी एच थ्री में तो कुछ बनने से रहा, यहां से डबल बॉन्ड कैसे बनाओगे, ठीक है। तो अपन एक एग्जांपल लेते हैं, मान लो इसको मैं इसको थोड़ा सा चेंज करता हूं, ठीक है, सी एच थ्री की जगह मैं यहां पे लगा देता हूं C H two, C two H two, ऐसे, इसको हटाओ अभी, ध्यान से देखना मैंने क्या करा, मैं ऐसे बना रहा हूं सी टू एच फाइव, ठीक है, ये भी बना दे रहा हूं सी एच टू, यहां पर C H three, C two H five ही है ना ये भी, ठीक। अब क्या बनेगा यहाँ पे देखो, ऐसा बन जाएगा C H three single C H two plus carbocation बना। अब यहां से जैसे ही कार्बोकैटायन बन रहा है तो ये हाइड्रोजन कहता है कि मैं चला टाटा बाय बाय, ठीक है। जैसे ही इसको कार्बोकैटायन बना, ये वाला हाइड्रोजन कहता है टाटा बाय बाय, तो यहां पर क्या होता है, बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है और ये कार्बोकैटायन स्टेबल हो जाता है। कैसे बनेगा, C H two double bond C H two, बन गई अल्कीन। इसी को क्या बोलते हैं, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। तो ई वन मैकेनिज्म जो होती है, E one mechanism, E one mechanism एकदम सिमिलर है, जैसे एस एन वन में काम हो रहा था, ये भी क्या होती है आपकी two step mechanism, two step mechanism होती है ये, ठीक है। आपका सबसे अच्छा एग्जाम्पल कौन सा है, डिहाइड्रेशन होगा यहाँ पे, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल जहां पर भी होगा समझ जाना क्या हो रहा होगा, ई वन मैकेनिज्म हो रहा होगा, ठीक है। थोड़ा सा अपन इसके ग्राफ के बारे में समझते हैं, ध्यान से देखिएगा क्या होने वाला है, आप सभी को अब बहुत अच्छे से पता है। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये है आपका C H three C X, alkyl halide है, कोई भी अल्काइल हैलाइड है, यहां पे क्या होगा, कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन, देखो ट्रांजिशन दिख रहा है, ठीक है। ये बना कार्बोकैटायन, जैसे ही कार्बोकैटायन बनेगा फिर आपका ये बन जाएगा डबल बॉन्ड, जैसे ही कार्बोकैटायन बनेगा यहाँ पे आपका बन जाएगा फिर डबल बॉन्ड। क्लियर है, समझ में आ गया? तो ऐसी चीजें होती है, जैसे डिहाइड्रेशन होता है वैसे अल्काइल हैलाइड से भी समझ सकते हो, उसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। समझ गए, क्लियर है?
ठीक है ना। तो ये आपकी कहानी होती है, ठीक। अब देखो इसकी समरी क्या है। समरी है, अगर काइनेटिक आपकी कौन सी है, फर्स्ट ऑर्डर है, मैकेनिज्म सेकंड स्टेप होती है, आइडेंटिटी ऑफ आर ग्रुप क्या होती है, मोर सब्स्टिट्यूटेड हैलाइड होगा तो अच्छे से होगा, ठीक है। फिर देखो टर्शरी, सेकेंडरी और primary. Strength of base favoured by the weaker, favoured by weaker base such as H two और आर ओ एच, अगर ये सब चीजें होंगी तो फेवर्ड करेगा। लीविंग ग्रुप, सब फिर से लीविंग ग्रुप में दोनों में सेम है, जितने जल्दी से निकल जाएगा उतने अच्छे से रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। टाइप ऑफ सॉल्वेंट कौन से है, फेवर्ड है ना, polar protic solvent which can solubilise the ionic intermediate. Intermediate क्या बन रहा है, आयनिक इंटरमीडिएट, ये वाला इंटरमीडिएट को सॉल्युबलाइज कर पाए, ये बनाए, ठीक है, तब जाके आपका ये बनता है। क्लियर है, समझ में आ गया? चलो ठीक है, इतना लिखो फिर आगे चलो। अब कई लोगों को डाउट हो रहा होगा कि ये अल्काइल हैलाइड में कैसे कार्बोकैटायन बन रहा है, राइट। सबको लग रहा होगा, मुझे भी पता है आप में से किसी को लग रहा होगा, क्योंकि अपन अल्कोहल के बारे में तो पढ़ते हैं कि प्रोटोनेशन हो जाता है तो कार्बोकैटायन बन जाता है, ठीक है। तो इसमें देख लो एक बार, यहाँ पे क्या है, अगर मैं बात कर रहा हूँ कि टर्शरी हैलाइड ले लूँ, सी एच थ्री, यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पर एक हेलोजन जुड़ा हुआ है, यहाँ पर सी एच थ्री है और यहाँ पर एक सी एच थ्री है, ठीक है। हेलोजन को अपन लेके चलते हैं कि यहाँ पर एक ब्रोमीन है, ठीक है, ब्रोमीन जुड़ा हुआ है एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। तो चलो अब यहाँ पर क्या होगा, ध्यान से सुनना, क्योंकि जो हेलोजन है, ठीक है, या फिर ब्रोमीन है, ये काफी ज्यादा मतलबी है, मतलबी है तो ये क्या करता है, अपने साइड कहता है कार्बन मुझे तुम्हारे साथ नहीं जुड़ना, वैसे ही तुम तीन लोग दोस्त तो है तुम्हारे, ठीक है, तो मुझे तुम्हारा चौथा दोस्त नहीं बनना। तो ये कहता है कि मैं तो चला bye bye tata bye bye, इसका भी इलेक्ट्रॉन लेके भाग गया, तो कार्बन बेचारा हो गया गरीब, इसके पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, ये प्लस हो गया, ठीक है, ये सी एच थ्री और ये सी एच थ्री, तो इसके जो तीन दोस्त थे ये तो इसके स्कूल के दोस्त हैं, इसलिए इसके साथ अभी भी हैं। ये मतलबी दोस्त आया और इसका पूरा नुकसान करके चला गया, तो ये तो अभी भी इसके ही साथ है, ठीक है, लेकिन इसका घाटा हो गया, तो ये क्या बन गया, कार्बोकैटायन बन गया, बहुत प्यारा। और ब्रोमीन क्या हुआ, मतलब ही निकल गया, मतलब ही कहीं का ये निकल गया, ऐसा ब्रोमीन बाहर हो गया, ठीक है। तो ऐसे होता है कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन। अब क्या होगा, इसको कहते हैं कि भैया तुम रुको, अरे ओ भाई साहब इधर आओ, ये तुम रुको जरा, तो क्या बनता है इसका सी एच थ्री, ठीक है, यहां पर कार्बन, ये सी एच थ्री और एक कार्बन ऐसा, ये सी एच थ्री, ठीक है, कार्बोकैटायन बना हुआ है। अब इससे कहते हैं तुम रुको रुको, आओ पानी आनी पियो तुम थोड़ा सा, ठीक है, इसको पिलाया जाता है पानी, ध्यान से देखना, ठीक है, बहुत मजा आने वाला है, अच्छे से समझेंगे। इसको पिलाया जाता है पानी, किसको पिलाते हैं, ये वाले हाइड्रोजन को, क्योंकि इसके दोस्त ज्यादा परेशान हैं इससे ज्यादा। तो क्या होता है, ये वाले हाइड्रोजन के पास आता है पानी, ठीक है, मतलब ये आया तो ये इसको लेके निकल जाता है बाहर, तो ये कहता है कि अरे पानी पीने से मुझे शक्ति आई, तो ये क्या करता है, ये अपना डबल बॉन्ड है इसके साइड शिफ्ट करता है ऐसा, ठीक है। तो अब कैसा बन जाता है, ध्यान से देखना, ये ऐसा बनता है सी एच थ्री, ये कार्बन, यहाँ डबल बॉन्ड सी एच टू हो गया है और ये सी एच थ्री हो गया है। तो अब देखो ये दोनों के दोनों स्टेबल हो गए। तो क्या हुआ, सबसे पहले कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हुआ, उसके बाद क्या होता है, ये देखो ये आया कार्बोकैटायन बना, उसके बाद आपका बन रहा है हाइड्रोजन और हेलाइड, मतलब एच एक्स बन रहा है। तो यहां से क्या होगा, ये हाइड्रोजन निकला बाहर, ये हाइड्रोजन बाहर निकला और यहां पे क्या बन गया, डबल बॉन्ड बच गया। अब बाहर इसको दिख रहा था ये ब्रोमीन, तो उस हाइड्रोजन ने डायरेक्ट अटैक कर दिया, तो यहाँ पे बन जाएगा एच एक्स। ऐसा ये कहानी हो रही है भाई साहब, समझ में आ गया? ध्यान से फिर से देख लो, अब अच्छे से समझ लेना, अच्छे से ध्यान से देखना, ठीक है। देखो क्या हो रहा है कहानी में, देखो क्या हुआ, ये ब्रोमीन निकल गया बाहर, मतलब ही था ब्रोमीन निकल गया, कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन कर गया, तो इसको बुरा लग रहा है बहुत ज्यादा दोस्त को, तो ये क्या करता है, अपना हाइड्रोजन को बाहर करेगा। हाइड्रोजन जैसे ही बाहर होगा तो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया ना, तो ये कहता है तू मेरे घर में रह ले आजा, उसको अपना डबल बॉन्ड दे देता है। तो ये डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन इन दोनों के बीच में हो जाता है, ठीक है। ये हाइड्रोजन निकला बाहर, बाहर क्या घूम रहा है, हेलाइड घूम रहा है, तो ये एच बी आर बना लेगा बाहर, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। अब ध्यान से देखो क्या हुआ, एनर्जी अभी इसकी ज्यादा है, रिएक्टेंट की ज्यादा है। फिर ट्रांजिशन स्टेट, जब ये दोनों पूरे साथ में जुड़े हुए थे तब भी एनर्जी बहुत ज्यादा थी, क्योंकि मतलब ही था ना। अब क्या हुआ, कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन थोड़ा स्टेबल होता है, कार्बोकैटायन हमेशा स्टेबल होता है इंटरमीडिएट, ठीक है, तो इसलिए इससे तो कम ही ज्यादा, कम ही एनर्जी है इसकी, क्लियर है। फिर क्या होगा, फिर यहाँ पे आके मदद कर देगा आपका बगल वाला, तो इसकी एनर्जी कम हो जाएगी और स्टेबल हो जाएगा पूरा मॉलिक्यूल। यहाँ तक तो आप मेरे ख्याल से सबको क्लियर हो गया होगा। अब अपन आगे चलते हैं। देखिए अब chemical properties of haloalkane के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, ठीक है। मैं डीप में इसलिए नहीं बताऊंगा क्योंकि अपन आधे से ज्यादा चीजें देख चुके हैं, मेरे ख्याल से तो मैंने आपको सब पढ़ा दिया, ठीक है। तो अब ध्यान से देखना यहाँ पर क्या क्या हो रहा है मेरे दोस्तों। यहाँ पे देखो ये है अल्काइल हैलाइड, जो हैलाइड मन करे वो लेना चाहो ले लो, फ्लोरीन को मत लेना, आयोडीन को मत लेना, बी आर सी एल जो लेना चाहो वो ले लो। फ्लोरीन नहीं लेते क्योंकि बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है, कई कई रिएक्शन परफॉर्म नहीं करेगा इसीलिए। अब ध्यान सुनो, जहां पर भी मेटल के साथ आपको एक दिख रहा है न्यूक्लियोफाइल, मेटल मतलब कि यहां पर पोटेशियम दिख रहा है, बिल्कुल सही, यहां भी पोटेशियम है, यहां सोडियम है, दोनों के दोनों मेटल होते हैं, बहुत बढ़िया। एजी क्या है, मेटल है, अरे बहुत अच्छा। एमजी क्या है, मेटल है, बहुत अच्छा। Na क्या है, मेटल है, ये भी क्या है, सब मेटल है। जब भी मेटल के साथ आपको न्यूक्लियोफाइल दिख रहा है तो आप हमेशा एस एन टू मैकेनिज्म करा देना भैया, और ज्यादा मत दिमाग लगाना। चलो देखो यहां पे क्या है, आर एक्स, आर एक्स, इसको निकालो, बाकी किसको जोड़ दो, एन ओ टू जोड़ दो, तो आर एन ओ टू बन जाएगा, आर एन ओ टू बन जाएगा, एस एन टू मैकेनिज्म, ठीक है। अब देखो ये निकलेगा, यहां पे क्या जुड़ा है, के सी एन है और एन ए सी एन है। सी एन क्या है, न्यूक्लियोफाइल है, सी एन माइनस जोड़ता है तो आर सी एन बना दो, आर सी एन बना दिया, बहुत अच्छा। आगे चलो, यहां पर कुछ नहीं लिखा है, आगे मैं करा दूंगा, ध्यान सुनो। आर एक्स है, एन ए एस एच है, तो एन ए प्लस होगा और एस एच माइनस होगा, तो एस एच माइनस जोड़ो तो आर एस एच, बहुत ही अच्छा, इसकी बात कर लो, आ जाओ। सोडियम दिख रहा है, बहुत प्यारा प्यारा, सोडियम को बाहर करो, बाकी का जोड़ो, आर एस आर बन गया, ये आर एस आर बन गया, ठीक है। अब इसकी बात करो, क्या जुड़ेगा, C H three, C H three C double bond oxygen O, A G निकल गया एक्स के साथ, तो क्या बन गया, आर बन गया। ऐसा क्या बोलते हैं इसको, एस्टर, ईथर, क्या बोलते हैं बताओ। ईथर तो कहीं से नहीं दिख रहा, एस्टर जरूर दिख रहा है, तो यहाँ पे क्या हो गया, एस्टरीफिकेशन हो गया, ठीक है। इसको बोला भी जाता है कि यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, ये silver salt of carboxylic acid with alkyl halide ये बना देगा आपका, ठीक। चलो इसकी बात करो, A G O H, A G O H अगर आपको दिख रहा है, ये भी क्या है, मेटल, और ये ओ एच माइनस, ये प्लस, तो बना दो आर ओ एच बन गया अल्कोहल। इसकी बात करो, एम जी है तो एम जी को तो डायरेक्ट जोड़ना रहता है, ठीक है, कुछ मत हटाना, आर एम जी एक्स बना दो, आर एम जी एक्स बना दिया। ये मेरा क्या है, इसको बोलते हैं Grignard reagent, Grignard reagent, Grignard reagent, okay, बहुत काम की चीज है, आगे बहुत काम आने वाली है, ठीक है। और रिएक्शन समझना है तो और समझ लो। मान लो अगर मेरी अल्काइल हैलाइड है, वो रिएक्शन कर रही है एन एच थ्री के साथ, तो क्या बन जाएगा, एक हाइड्रोजन एक हैलोजन निकालो, क्या बनेगा, R N H two, amine बन गया। देखो ये क्या बन गया मेरा अमाइन, ये उसको बोलते हैं अमाइन, ठीक है। एक और रिएक्शन है, ध्यान से सुनो, अगर मैं इसको करा रहा हूं मॉइस्ट ए जी टू ओ के साथ, किसके साथ करा रहा हूं, देखो moist A G two O, moist A G two O, ठीक है, या फिर ऐसा भी लिखा आ सकता है आपको H two O plus A G two O, ऐसा भी लिखा आ सकता है, ठीक है। तो क्या होगा देखो, तब आपको क्या करना है, इसमें डायरेक्ट अल्कोहल बना देना है ओ एच, ऐसा। अब अगर मान लो, सुन लो अच्छे से एक बार, ठीक है, अगर इसने एक मोल लिखा है तो अल्कोहल बनाओगे, लेकिन अगर दो मोल लिखे हैं, ठीक है, मान लो एक और मोल आ गया इसका ही, क्या फिर से A G two O, A G two O फिर से आ गया, तब क्या करोगे आप, ये हाइड्रोजन को हटाना और बना देना R O R, R O R, खत्म, ठीक है। ये दोनों मैंने आपको बता दिए। अब एक और सुन लो, अरे बहुत हैं, अरे ध्यान से सुनो, आपको सब आता है मेरे ख्याल से, अब ध्यान से देखना। अगर इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूं ऐसा, देखो ये रिएक्शन मैं करा रहा हूं ऐसे, मैंने लिया है एनहाइड्रस, एनहाइड्रस A L C L three और बेंजीन ले लिया, बेंजीन के साथ कराना है रिएक्शन। अब देखो कहानी क्या होती है, कहानी थोड़ी पेचीदा है। यहां पर एनहाइड्रस ए एल सी एल जो दिख रहा है आपको, कौन सा, एनहाइड्रस A L C L three, तो ये क्या करता है, ये आर एक्स का बॉन्ड है, मान के चलता हूं आर एक्स की जगह पे सी एल है और यहां पर A L C L three है, तो यहां से जो सी एल है वो इसके ऊपर जाके बैठ जाता है A L C L three के ऊपर, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, देखो ये बन रहा है आपका R plus plus A L C L four, A L C L four, clear है। ये क्या होगा, ये माइनस में होगा, ठीक है, समझ में आ गया। ये वैकेंट है ना, जो उसको बैठा लेता है, सी एल को भी बैठा लेता है, तो आर प्लस बना दिया। कार्बोकैटायन बन रहा है, तो कार्बोकैटायन को फिर आप यहां पर इसको जरूरत है किसकी, अरेंजमेंट की, रीअरेंजमेंट की। रीअरेंज हो रहा है तो अच्छी बात है, तो इसको रीअरेंजमेंट कर दो। मतलब कि रीअरेंजमेंट कैसे कैसे करते थे हम भैया, याद होगा मेरे ख्याल से, क्या क्या था, पहला हाइड्राइड शिफ्ट, दूसरा मिथाइल शिफ्ट या फिर अल्काइल शिफ्ट, अल्काइल शिफ्ट, और थर्ड कौन सा था, रिंग एक्सपांशन, रिंग एक्सपांशन। बस इससे ज्यादा तो नहीं पूछता वो। तो आपको यहां पर दो ही चीज लगेंगी, हाइड्राइड शिफ्ट और मिथाइल शिफ्ट। पहले किसको प्रेफरेंस दोगे, हाइड्राइड शिफ्ट को। भैया ये मैं करा चुका हूं, ठीक है, डिटेल में इसलिए नहीं बताया, अगर चाहो तो पहली वीडियो जाके देख लो ऑर्गेनिक की, आपको दिख जाएगा ये, ठीक है। तो क्या होगा, आर को अगर जरूरत है तो रीअरेंज कराएंगे, जरूरत नहीं है तो डायरेक्ट बेंजीन पे जोड़ दो। क्या बन जाएगा, देखो ये बन जाएगा आपका बेंजीन, बेंजीन को डायरेक्ट आर दे दो, खत्म बात। ये हो गया आपका रिएक्शन, सारी की सारी रिएक्शंस मैंने आपको यहाँ पे क्लियर करा दी chemical properties of haloalkane में, ठीक है। इससे ज्यादा वो नहीं पूछेगा, और अगर पूछ भी ली अल्काइन की पूछ ली तो अब आपसे बन जाएगी। अल्काइन में अगर वो पूछना चाहे तो वो भी एक बार देख लो, क्या ही दिक्कत है, ठीक है, एक ही बार में सब क्लियर हो जाएगा। यहां पर देखो ऐसा हो सकता है कि C H triple bond C, यहां पर एन ए होगा प्लस और ये माइनस, क्योंकि अल्काइन क्या होती है, एसिडिक होती है, तो क्या करोगे, एन निकालोगे, बाकी का पूरा जोड़ देना, तो क्या बन जाएगा R C triple bond C H, खत्म। क्योंकि अल्काइन का जो टर्मिनल होता है वो एसिडिक टर्मिनल होता है, ये बात को हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। अल्काइन का terminal is acidic terminal, alkyne का टर्मिनल इज एसिडिक टर्मिनल, ठीक है, उस वहां पर एक्टिव हाइड्रोजन होते हैं, समझ में आ गया। तो ये है आपकी क्या, chemical property of alkyl halide या फिर HaloAlkanes. क्लियर है, चलो इतना लिखो फिर आगे चलते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों अब आपको फंसाने की कोशिश करना चाहता हूं मैं, आप मुझे ये बताइए कि अगर आर एक्स जो है वो इन सब में से रिएक्शन करेगा तो बताओ क्या-क्या बन सकता है, क्या-क्या नहीं बन सकता है। थोड़ा दिमाग लगाना फिर बताना। एस एन टू मैकेनिज्म बहुत अच्छे से करेंगे, चलो बताओ क्योंकि सब मेटल है, ठीक है। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि यहां इन दोनों में ही क्या बनेगा, आर एन ओ टू बनेगा, इन दोनों में ही आर एन ओ टू बनेगा और इन दोनों में ही क्या बनेगा, आर सी एन बनेगा। बात खत्म हो गई, चलो टाटा बाय बाय, चलते हैं नेक्स्ट पे। ऐसे मत कर देना, ऐसे मत कर देना, ठीक है, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा भाई। इधर आ जाओ, यहाँ पे इन दोनों को हटाओ, बात थोड़ी पेचीदा है। यहाँ पे सुनो, आर एक्स है, ए जी एन ओ टू है, तो ध्यान से सुनो, A G N O two, A G और एन ओ टू, ठीक है। तो यहां पर हो रही है कोवेलेंट बॉन्डिंग, बहुत अच्छा, कोवेलेंट बॉन्डिंग, ओके। और इसकी बात करो जरा के एन ओ टू में, के एन ओ टू कैसा दिखता है सर, के प्लस और एन ओ टू माइनस, बढ़िया। अब ध्यान से देखो कि यहां पर क्या है, आयोनिक बॉन्डिंग, बहुत अच्छा, आयोनिक बॉन्डिंग, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, यहां पर तो कोवेलेंट बॉन्डिंग है तो चार्ज कहीं पर भी प्रेजेंट नहीं होगा। तो आप मुझे बताओ, नाइट्रोजन ज्यादा अच्छा न्यूक्लियोफाइल या ऑक्सीजन? नाइट-, नाइट्रोजन ज्यादा अच्छा न्यूक्लियोफाइल या ऑक्सीजन? अगर मैं लेफ्ट से राइट जाऊंगा तो क्या बढ़ता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है। तो एसिडिटी कैरेक्टर ज्यादा लेकिन न्यूक्लियोफाइल कैरेक्टर कम होता है। तो याद रखिएगा यहां पर न्यू नाइट्रोजन क्या होगा, ज्यादा अच्छा न्यूक्लियोफाइल होगा ऑक्सीजन से। समझ में आया? मैंने आपको पिछली क्लास में कराया हुआ है भैया। राइट जाओगे, लेफ्ट से राइट जाओगे अगर ऐसा, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है, एनायन की स्टेबिलिटी बढ़ती है, एसिडिटी बढ़ती है। यहां पर अगर आओगे तो क्या होगा है, न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ेगी, बेसिसिटी बढ़ेगी। कराया हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। तो देखो यहां पे से यहां जाऊंगा तो क्या पड़ता है, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, ऐसे पड़ता है ना, ठीक है। तो यहां पे क्या है, ऑक्सीजन इसके बाद आ रहा है, बाद में आ रहा है ना, तो ये क्या होगा, ज्यादा अच्छा न्यूक्लियोफाइल होगा, कौन, नाइट्रोजन। और लोन पेयर तो दोनों के पास है, भले ही लोन पेयर इसके पास दो, इसके पास एक है, ठीक है। चलो तो यहां पे क्या बनेगा, आर किससे जोड़ोगे, नाइट्रोजन से, तो आर एन ओ टू बनेगा। सर यही तो पहले लिखा था, बिल्कुल सही चीज, ठीक है, क्लियर। चलो इसकी बात करो, यहां पर क्या है, यहां पर अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं तो मुझे ऐसा दिखेगा, देखो नाइट्रोजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और यहां पर ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज, एनओ टू ऐसे दिखता है, है ना। तो अब यहां पर देखो कंपेयर करना है दोनों के ऊपर, देखना ऑक्सीजन के ऊपर है नेगेटिव और नाइट्रोजन है, कौन अच्छे से करेगा न्यूक्लियोफाइल, कौन अच्छा। मैंने आपको बहुत पहले बताया हुआ था, जिस भी न्यूक्लियोफाइल के ऊपर या फिर अगर आपको नेगेटिव न्यूक्लियोफाइल मिल रहा है तो वो अच्छे से रिएक्ट करता है किससे, न्यूट्रल वाले से, तो ऑक्सीजन अच्छा न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। तो क्या बनेगा, देखो यहां पर बन जाएगा आपके पास आर बॉन्डिंग ओ एन ओ, R bonding O N O, एक में बनता है नाइट्रो अल्केन, एक में बनता है अल्काइल नाइट्राइट, ठीक है, समझ में आ गया। चलो अब एजीसीएन की बात करो, अब ये वाला आप कर सकते हो, बहुत प्यारा, ध्यान से देखना। एजीसीएन, एजीसीएन कैसा दिखता है, एजी और C triple bond N, right है, राइट है ना, अरे देखो बहुत राइट है, ध्यान से देखिएगा आप, देखो क्या होने वाला है, एजीसीएन है तो ये क्या है आपकी कोवेलेंट बॉन्डिंग, कोवेलेंट बॉन्डिंग, तो हाई आपका कार्बन तो इंगेज है, कार्बन तो इंगेज है, तो अब क्या होगा, अब यहां पर ध्यान से देखना, कार्बन और नाइट्रोजन दोनों ही न्यूट्रल हैं। कौन अच्छा न्यूक्लियोफाइल, इसके पास है लोन पेयर, इसके पास है लोन पेयर, तो कौन अच्छा न्यूक्लियोफाइल, बेशक आपका नाइट्रोजन अच्छा न्यूक्लियोफाइल, तो बना दो, तो ये क्या बनेगा, एजी एजी एनसी साइनाइड बन गया, एजी एनसी साइनाइड बन गया। देखो तो आपको क्या देखने को मिल रहा है, एजी एजी में नाइट्रोजन ही रिएक्शन कर रहा है। अब हर बार मत लगाना, एजी एजी में इस केस में, इन चारों केस में एजी एजी में नाइट्रोजन ही रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, अरे यहाँ पे आर आएगा भाई, ये क्या बनाया है, यहां बनेगा आपका आर, ठीक है, आर आइसोसाइनाइड। इसकी बात करो, अब उल्टा बना देंगे सर, समझ तो लो मगर, ठीक है। यहां पे क्या है, यहां पर के प्लस और साइनाइड ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन है, लेकिन इधर नेगेटिव है, है ना, साइनाइड के ऊपर नेगेटिव है, तो क्या होगा, सी माइनस इज ज्यादा इलेक्ट्रो न्यूक्लियोफिलिक देन नाइट्रोजन, भले ही उसके पास लोन पेयर क्यों ना हो, क्यों, एक तो इस साइड आने पे न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ती है और ऊपर से उसके पास नेगेटिव चार्ज भी है, ठीक है। तो देखो क्या हो जाएगा, यहां पर आर सी एन, ये साइनो अल्केन बन गया, समझ गए, एक बनता है नाइट्राइल ऐसा, ठीक है, एक आइसोनाइट्राइल। क्लियर है, समझ में आ गया, ठीक है। तो ये कहानियां होती हैं, तो याद रखिएगा जब भी आपको ऐसी रिएक्शन दिख रही है तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि कौन सा अच्छा न्यूक्लियोफाइल होगा, कौन सा खराब न्यूक्लियोफाइल होगा। ये चीजें जो मैंने आपको ऊपर लिखाई गई हैं ये आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ये वाली, क्योंकि जब तक आप ऐसे कंपेयर कर करके नहीं निकालोगे तो याद रखना आपसे नहीं आएगी चीजें, ठीक है, आपसे चीजें नहीं आएंगी, तो इन बातों को ध्यान से अच्छे से याद रखना। अब जो, जो चीज बाय प्रोडक्ट पे निकल रही है तो उसको निकाल दो, O N O, N O two जुड़ गया, ए जी बचा तो ए जी एक्स निकल जाएगा, यहाँ पर के एक्स निकल जाएगा, यहाँ पे ए जी एक्स, यहाँ पे के एक्स निकल जाएगा, ठीक है। तो ये तो आप निकाल ही सकते हो, तो ये बताना मेरे लिए मेन था। क्लियर हो गया, ठीक है। चलो लिखो, अब समझते हैं थोड़ा हेलो अरीन के बारे में। हेलो अरीन क्या है, नाम से क्या समझ में आ रहा है, देखो यहाँ पर क्या होगा, आपका हेलोजन होगा, ठीक है। हेलोजन किससे अटैच होगा, अरीन ग्रुप। मतलब कि अगर मैं ऐसा बोलूं कि अगर मैं बोलूं बेंजीन है, ठीक है, बेंजीन का एक जो हाइड्रोजन है, बेंजीन का जो हाइड्रोजन है मैं इसको रिप्लेस कर दूं, hydrogen is replaced by, replaced by वन हेलोजन, वन हेलोजन, तो वो क्या बन जाएगा मेरा, वो बन जाएगा मेरा हेलो अरीन, हेलो अरीन, ठीक है। तो कैसा बन रहा है ध्यान से देखो, अगर मेरे पास बेंजीन है, ये वाला जो बेंजीन है, ठीक है, हम सबको पता है हर एक बेंजीन के कार्बन के पास एक एक हाइड्रोजन होता है। अब इसको मैं क्या कर दूं, इसको मैं रिप्लेस कर दूं एक हैलोजन के साथ, यहां पर कर दूं और ये बाहर हो जाए, तो कैसा बनेगा देखो, ये जो बेंजीन है इसके डायरेक्ट साथ क्या हो जाएगा, डायरेक्ट आपका एक्स, ठीक है, ये जुड़ जाएगा। अब बात ये आती है क्या हेलो अल्केन की तरह आपका जो हेलो अरीन है ये भी न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन देते हैं कि नहीं देते हैं। तो बात ध्यान से सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखो मैं अगर बात कर रहा हूं क्लोरोबेंजीन की, ये भी एक हेलोजन ही है, ठीक है, तो क्लोरीन की बात कर रहा हूं, तो यहां पे क्लोरीन ले लेता हूं और यहां पे मैं जोड़ दे रहा हूं ऐसा बेंजीन, ऐसा जोड़ दे रहा हूं बेंजीन। और हम सभी को पता है कि क्लोरीन के पास होते हैं lone pairs, lone pair, lone pair, lone pair, lone pair, lone pair, lone pair. आप ध्यान से देखना, ठीक है, कंपेयर कर लो, एक और कंपेयर कर रहा हूं मैं और ए आर और ये सी एल के साथ, ठीक है। तो ध्यान से देखो, यहां पर आपको ये जो आर है, ये जो आर है इसका हाइब्रिडाइजेशन कितना होता है, एस पी थ्री होता है, एस पी थ्री होता है। लेकिन कार्बन में, मतलब आपके बेंजीन में हर एक कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन होता है वो एस पी टू होता है। पहली चीज तो ये क्या कि यहां पर electronegativity, electronegativity, negativity of sp2 high होगी, किससे, sp3 से, जाहिर सी बात है एस कैरेक्टर ज्यादा है, ठीक है। अब एक और चीज ध्यान से सुनो, एक तो ये हो गया, दूसरा यहां पर क्या होता है देखो, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, लोन पेयर, सिंगल और ये डबल। यहां पर क्या दिख रहा है आपको, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर। तो कैसा देखोगे, लिख लो एक और चीज, यहां पर due to, due to partial double bond character, double bond character, यहां पर ये जो बॉन्ड आपको दिख रहा है, ये वाला जो बॉन्ड है ये टूटने में बहुत मुश्किल होता है। बॉन्ड क्लीवेज जो आपको दिख रहा है एक्स और बेंजीन का, ये बहुत मुश्किल से टूटता है, इसलिए ये बहुत आसानी से न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन देगा ही नहीं, देगा ही नहीं। ऐसा आप कर ही नहीं सकते कि ये वाला जो क्लोरीन है ये रिप्लेस हो जाए दूसरी चीज से, क्यों? बॉन्ड क्लीवेज नहीं होगा, क्योंकि यहां पर आपको दिख रहा है पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर, एक चीज, और इसका जो कार्बन है वो क्या है, एस पी टू हाइब्रिडाइज है, दूसरी चीज ये दिख रही है आपको, समझ में आ गया, ठीक है। तो देखो अब मैं अगर बोलूं कि ये जो क्लोरीन है, क्लोरीन है, इसकी एक्टिव साइट कौन कौन सी है बेंजीन के लिए, ठीक है। तो क्लोरीन जो दिख रहा है आपको ऐसा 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 ऐसा, मान लो इसने अपना लोन पेयर दे दिया तो डबल बॉन्ड आ जाएगा बेंजीन की तरफ, बेंजीन की तरफ आ गया डबल बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड फिर इधर शिफ्ट होगा तो नेगेटिव आ जाएगा, दिख रहा है आप सभी को, ये नेगेटिव और ये नेगेटिव।
ठीक है, तो अगर ये लोन पेयर दे रहा है, अगर ये लोन पेयर दे रहा है, ठीक है, तो आपका न्यूक्लियोफाइल आ गया, न्यूक्लियोफाइल के ऊपर भी नेगेटिव चार्ज है, तो वो नेगेटिव तो इससे जुड़ ही नहीं सकता ना, नेगेटिव नेगेटिव से जुड़ेगा नहीं, नेगेटिव पॉजिटिव से जाके जुड़ता है, राइट। नेगेटिव किससे जुड़ता है, पॉजिटिव से जाके, तो यहाँ पे तो वो जुड़ ही नहीं सकता। क्लियर है। तो बाकी का फिर ये पूरे इलेक्ट्रॉन है ये घूमते ही रहते हैं आपस में। क्या होगा, ध्यान से देखना, यहां पर क्या होगा, बॉन्ड की शिफ्टिंग, ये वाला नेगेटिव है यहां पे आएगा, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो कैसा बनेगा, ये जो बॉन्ड है ऐसा आएगा, ये नेगेटिव, यहां डबल बॉन्ड हो गया, ये डबल बॉन्ड है और डबल बॉन्ड Cl है। अब क्या होगा, फिर से शिफ्टिंग होगी, ये नेगेटिव है, यहां पर बॉन्ड आएगा, ये इस साइड हो जाएगा, है कि नहीं, बॉन्ड की शिफ्टिंग। ध्यान से एक बात सुन लो, अगर कार्बो एनायन बन रहा है तो एनायन बॉन्ड फॉर्मेशन करता है, एनायन बॉन्ड फॉर्मेशन करता है, लेकिन अगर कार्बोकैटायन होता है इसकी जगह पे तो बॉन्ड उसकी तरफ शिफ्ट होता, ठीक है। तो देखो ध्यान से एक चीज और लिख लो कि अगर shifting of bond, shifting of bond in, पहला अगर कार्बोकैटायन है, ठीक है, तो क्या होगा, टुवर्ड्स कार्बोकैटायन होगा, पहला टुवर्ड्स कार्बोकैटायन। लेकिन अगर यहां पर सेकंड वाला आपका कार्बोएनायन है, कार्बोएनायन है, तो दिस कार्बोएनायन बॉन्ड फॉर्म करेगा, बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है, पाई बॉन्ड बनाता है। चल जा भाई, बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा वो, ठीक है, समझ में आ गया इतना। तो दो तीन चीजों को ध्यान से सुनना। अब बॉन्ड की शिफ्टिंग तब तक होती रह जाएगी जब तक क्लोरीन के पास अपना लोन पेयर वापस ना आ जाए, ठीक है। तो वो आपकी शिफ्टिंग मैं एक बार और बता ही चुका हूं, तो ये वाला आप कर सकते हो। क्लियर है। तो ये होता है आपका हेलो अरीन के बारे में, हेलो अरीन्स के बारे में, ठीक है। अब इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन कैसी होती होगी वो देख लेते हैं एक बार, इतना लिखो जब तक। अब देखो प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं आप। अगर आप, मैंने बताया आपको, अगर बेंजीन ले लो, बेंजीन की रिएक्शन मैं करा दूं किसके साथ, क्लोरीन के साथ, क्लोरीन के साथ, तो वैसे तो ये ऐसे रिएक्शन करेगा नहीं, तो आपको यहां पे क्या लेना पड़ेगा, बिल्कुल सही कैटलिस्ट लेना पड़ता है, कौन सा, F E C L three, F E C L three, क्योंकि मैंने सी एल लिया तो यहां सी एल ले रहा हूं, बी आर लेता तो बी आर लेता है, F E B R three भी ले सकते हो, ठीक है, समझ में आ गया। अब ये जो प्रोसेस होती है ये होती है डार्क कलर में, डार्क मैं बोल सकता हूं जब आपका बैकग्राउंड डार्क हो, एनवायरनमेंट डार्क हो, मतलब कि आपको लाइट नहीं देनी है, ठीक है, उसमें होता है। तो क्या होगा, ये क्लोरीन डायरेक्ट आके इससे आके जुड़ जाता है, यहाँ पे क्या बनाता है, क्लोरोबेंजीन, ये बनाता है क्लोरोबेंजीन। एकदम सिंपल सी रिएक्शन है और क्या निकल जाएगा, एच सी एल बाहर निकल जाएगा। अब आयोडीनेशन मत करना, आयोडीनेशन करोगे तो यहाँ एच आई बनेगा, वापस अपन एक बार पढ़ा हुआ था कि वो पीछे कर देगा रिएक्शन, ठीक है, तो ये चीज हो जाती है। सेम आप ब्रोमिनेशन के साथ करते हो, अगर ब्रो आपको बेंजीन मिल जा रहा है और इसकी रिएक्शन हो रही है बी are to के साथ, तो क्या होगा, फिर से करा दो एफ ई एक्स थ्री, कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। डार्क में कराओ रिएक्शन तो क्या बन जाएगा, ब्रोमोबेंजीन, यहां बन जाएगा ब्रोमोबेंजीन।
ये बन जाएगा ब्रोमोबेंजीन, ऐसा एच बी आर बाहर। क्लियर है? ठीक है, तो ये आपकी उसकी Halogenation की बहुत इजी है यार, ये वाला तो अपन बहुत पहले से पढ़ते आओ, एनसीईआरटी में भी इजी है। अब दूसरा अगर मैं चाहूं तो अल्कोहल से भी करा सकता हूं। कैसा? इसको छोड़ो, एक है आपका, मान लो मैंने फिनॉल ले लिया, मान लो मैंने फिनॉल ले लिया OH, और इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूं PCl3 के साथ, ठीक है। तो ये रिएक्शन आई हुई है, ठीक है, ये रिएक्शन एक कंपटीशन एग्जाम में आई है और नीट के एग्जाम में आई थी ये वाली तो वैसे, ठीक है। तो देखो क्या दिखता है आपको, कैसे बनाना रहता है ऐसा, आपका क्या है आर ओ एच है एग्जाम्पल, ऐसा आई थी रिएक्शन, प्लस क्या है पी सी एल थ्री। तो आपको क्या करना है, इसके तीन मोल ले लो, O H, O H, O H, ठीक है, ये भी आर आर भी होगा आगे, तो मैंने वो लिखा नहीं है लेकिन लिख लेना। और यहाँ पे क्या है पी सी एल थ्री, तो ये पूरा का पूरा बाहर निकल जाता है। ये क्या बनता है P H three P O three, तो ये बनता है H three P O three. तो उसमें ये पूछा गया था, उसमें ये पूछा गया था कि बताओ जब ऐसी रिएक्शन हो रही है तो क्या बनेगा, ये बनेगा क्या, या फिर और भी ऑप्शंस थे उसमें, H three P O four बनेगा, H three P O three बनेगा, या कुछ नहीं निकलेगा, एच सी एल निकलेगा, ठीक है। तो ये सब कहानी पूछी गई थी। तो देखो आपको ऐसे बनाना था। अब देखो इसकी एक एग्जाम्पल, यहां पर अगर मैं इसकी रिएक्शन करा रहा हूं तो मुझे क्या दिखता है, यहाँ पे बनता है मेरा क्लोरोबेंजीन, बिल्कुल बनेगा मेरा क्लोरोबेंजीन। ये देखो ये बन गया मेरा क्लोरोबेंजीन, साथ ही साथ मेरा निकलता है यहाँ पे क्या निकलेगा, पी एक है, पी एक है, एच तीन है तो एच थ्री, और ऑक्सीजन भी तीन होंगे तो O three, H three P O three, H three P O three. अब अगर एक और रिएक्शन होती है तीन मोल ऑफ, तीन मोल ऑफ बेंजीन के साथ कराओगे अगर सी एफ फिनॉल के साथ एच थ्री पी ओ थ्री के, तो ये थ्री मोल ऑफ क्या बनाते हैं, ऐसा बनता है। देखो ऐसा C six, C six H five P O three ऐसा बनता है, ठीक है। ये चीजें पूछता नहीं है लेकिन फिर भी मैंने आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे बता दिया। बस इतना याद रखना कि फिनॉल की रिएक्शन अगर आपका ये हो रहा है पी सी एल थ्री के साथ तो आपका फॉर्मेशन ऑफ क्या बनता है, क्लोरोबेंजीन। क्या बना, क्लोरोबेंजीन। ये क्या है आपके पास, फिनॉल, फिनॉल, और यहां पे बनता है आपका क्लोरोबेंजीन। क्लियर है, ठीक है, बहुत इजी है मेरे ख्याल से, तो इतना तो आपको एनसीईआरटी में भी दिखता होगा, है ना। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में अपना क्या है, तो चलो आ जाओ आगे। अब है आपका डायएजोनियम सॉल्ट के साथ, जिसमें से अपन ज्यादातर बोलते हैं उसको सैंडमेयर, सैंडमेयर रिएक्शन। देखिए यहाँ पे क्या होगा, अगर मैं बोल रहा हूँ डायएजोनियम सॉल्ट वो कैसे बनता है, वो चाहो तो वो भी देख लो। अगर मैं क्या करूं, ऐसा अमाइन है, ये मेरा अमाइन दिख रहा है मुझे, कैसा है यहाँ पे एन एच टू, इसको बोलते हैं एनिलीन। एनिलीन की अगर मैं रिएक्शन करा रहा हूं एन ए एन ओ टू के साथ, plus H C L, यहां पर लिया जाता है जीरो से पांच डिग्री सेल्सियस। क्यों ले रहे हैं? क्योंकि डायजोनियम सॉल्ट अनस्टेबल होता है, इसलिए इतने में होती है। तो ये क्या बन जाएगा आपका एन टू सी एल, ये बन जाएगा N two C L, C L negative N two plus, ऐसा बनता है सॉल्ट, है ना। अब यहां पे देखना, अब अगर मैं फर्दर रिएक्शन करा रहा हूं, पहला मैंने लिया C U two C L two, C U two C L two, ऐसा, ठीक है, ये एक साथ ही है, C U two C L two. तो यहां पे क्या बनता है, यहां पर होता है आपका क्लोरिनेशन और बन जाता है यहां पर नॉर्मल ई ऐसा क्लोरोबेंजीन। सिमिलरली आप अगर चाहो तो यहां पे क्या ले सकते हो, C U two B R two, C U two B R two, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे, यहां बन जाता है आपका आयोडो नहीं बनता, ब्रोमो बनता है, तो ये बन जाएगा ब्रोमोबेंजीन। साथ ही साथ एच सी एल बाहर निकल जाता है, एन टू गैस भी बाहर निकलती है, एन टू गैस काफी ज्यादा अच्छी लिविंग ग्रुप होती है, ठीक है। ये आपकी ऐसी अगर आपको दिख रहा है C U two C L two, जिसमें जो कॉपर है वो वन पे प्रेजेंट है और उसका ऑक्सीडेशन नंबर वन है, तो इनको बोलते हैं सैंडमेयर रिएक्शन, सैंडमेयर्स रिएक्शन, ठीक है। इसका ही एक और भाई है जिसमें आप कॉपर पाउडर का यूज करते हो, ठीक है। तो मैं उसको ऐसे पढ़ाता हूं कि अगर आपने गटर में कॉपर पाउडर डाला, गटर में कॉपर का पाउडर डाला, एच सी एल और C U C L, H B R और सी you powder, बनते आपके दोनों सेम ही है। यहां पर भी क्या बनेगा, ब्रोमोबेंजीन। क्या बनेगा यहां पे, ब्रोमोबेंजीन। यहां पे क्या बनेगा, क्लोरोबेंजीन। इन प्रोसेस को क्या बोलते हैं, जब भी आपके पाउडर की बात आएगी, किसमें डालोगे, गटर में डालोगे, तो इसको बोलते हैं Gattermann synthesis, Gattermann preparation, Gattermann process. तो सर यहां पे दो प्रोसेस क्यों बनाई, एक सैंडमैन ने क्यों बनाई, गेटरमैन ने क्यों बनाई? इसमें गेटरमैन में जो आपका हेलो अरीन बनता है, यहां पे उसकी जो यील्ड है ये कम आती है, लेकिन सैंडमेयर में अगर बात करूं तो यहां पर जो यील्ड होती है हेलो अरीन्स की ये काफी ज्यादा आती है, ठीक है, काफी ज्यादा आती है, इसलिए अपन प्रेफरेंस किसको देते हैं, सैंडमेयर को ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं और गटरमैन को कम प्रेफरेंस मिलती है। क्लियर है? ठीक है, इतना लिखो। डायजोनियम सॉल्ट की अपन अमाइंस में बात करेंगे, बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं। फ्लोरोबेंजीन भी बनता है, यहाँ से आप फ्लोरो भी बना सकते हो, ठीक है। कैसे, एच एफ फोर लेना, एच बी एफ फोर लेना पड़ेगा वहां पे, तो वो मैं आपको आगे बताऊंगा। क्लियर है? इतना लिखो फिर आगे चलते हैं। अब एक इंडस्ट्रियल प्रोसेस होती है जिसको अपन बोलते हैं Rachigs Process, ठीक है। यहां पर कुछ नहीं करना है, यहां पर क्या करते हैं, बेंजीन ले लिया जाता है, बेंजीन, एच सी एल और ओ टू, इसका जो मिक्सचर है ये पास किया जाता है किसके ऊपर से, ध्यान से देखो, यहां पे होता है कॉपर क्लोराइड, कॉपर क्लोराइड के ऊपर से पास किया जाता है, ठीक है। आपको क्या मिलता है फिर यहां पे, हेलो अरीन मिलता है, हेलो अरीन की प्रिपरेशन मिलती है। कैसा दिखेगा, चलो मैं दिखा देता हूं, ध्यान से देखना, ठीक है। देखो क्या होगा, बेंजीन लिया, ये बेंजीन, इसकी रिएक्शन होती है HCl के साथ और O2 की प्रेजेंस में। कैटलिस्ट क्या है आपका? CuCl2। CuCl2 आपका कैटलिस्ट है। तो आपको यहां पर क्लोरोबेंजीन ऐसा फॉर्म होते हुए दिखता है। ये आपकी इंडस्ट्रियल प्रोसेस है, ठीक है। बस कुछ नहीं समझना, इसको याद रखना कि बेंजीन और HCl के जो मिक्सचर है इसको पास किया जाता है CuCl2 के ऊपर। जैसे ही पास करते हो तो आपको क्या मिलता है? प्रोडक्ट के फॉर्म में आपको हेलो अरीन मिलता है, हेलो अरीन का फॉर्मेशन देखने को मिलता है, ठीक है। अब इसके जो फॉर्मेशंस हैं, प्रिपरेशंस हैं, ये बहुत ज़्यादा ईजी हैं, बहुत ही ज़्यादा ईजी है, ठीक है। आपको इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। जैसे अपन डॉज प्रोसेस पढ़ेंगे, ठीक है, डॉज प्रोसेस में क्या होता है, क्लोरोबेंजीन से आप फिनॉल बनाओगे, ठीक है, इन सब चीज़ों में तो वहां पे आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बॉन्ड का फॉर्मेशन, बॉन्ड टूटता ही नहीं है, तो इन सब चीज़ों में, ठीक है, इनको बनाना काफ़ी ईजी होता है। क्लियर हो गया? चलो अब देखो नेक्स्ट है अपना Physical Properties के बारे में बात करते हैं, जो कि काफ़ी है। They are relatively heavier than alkane, भैया ये हैवी होते हैं अल्केन से, बेंजीन जो जुड़ गया, ठीक है। HaloArenes are normally colourless और क्रिस्टलाइन सॉलिड, ठीक है, तो ये क्या होते हैं, सारे के सारे कलरलेस होते हैं और क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं, ठीक। चलो haloarenes are heavier than water, ये वाटर से भी हैवियर हैं, ठीक है। तो ऐसा भी बना सकते हो ऑर्डर कि haloarene, haloarene is heavier than haloalkane than water. Haloalkane में इसकी चेन ज्यादा होगी, डेंसिटी ज्यादा होगी, तभी हैवियर होगा, ठीक है, याद रखना ये बात। चलो haloarenes are less reactive than haloalkane. अब यहां पे रीजन ये आ गया, ये, ये जो पॉइंट है इसको कैसे मैं प्रूव करूं, तो मैं आपको बताता हूं। हेलो अल्केन में क्या है, आर एक्स बॉन्डिंग, और हेलो अरीन में क्या है, A R X bonding. A R मतलब कोई भी बेंजीन अरीन से, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनना, यहां पर ए आर के अंदर क्या होता है भैया, एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड, और यहां पे क्या है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड। तो पहला रीजन तो ये हो गया कौन सा, कि यहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो बॉन्ड नहीं तोड़ेगा, पहला रीजन। दूसरा रीजन ये है कि ए आर के अंदर क्या होता है, रेजोनेंस है, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है तो बॉन्ड नहीं टूटेगा, और आर के अंदर कोई कैरेक्टर नहीं है, नो रेजोनेंस, जिसके कारण ये ज्यादा रिएक्टिव होते हैं किससे, हेलोअरीन से। समझ में आ गया, हेलो अल्केन। चलो तो ये वाला पॉइंट अपन समझ गए, रीजन है दो वाले, एस पी थ्री, एस पी टू और नो डबल बॉन्ड, ठीक है। चलो the para isomer have higher melting as compare to their ortho और meta isomer, it is due to symmetry of para isomer. अब ध्यान से देखना, अगर मैं ऐसा बना रहा हूं, ठीक है, ये हो गया बेंजीन, क्लोरोबेंजीन, ये वाली पोजीशन होगी ऑर्थो, ये होगी मेटा, ये होगी पैरा, राइट। तो अगर मैं बना दूं ऐसा, तो इसको मैं क्या बोलूंगा, ऑर्थो, ऑर्थो आइसोमर क्लोरोबेंजीन का। अब इसको मैं बना दूं इधर Cl और ये Cl, तो ये हो गया मेटा आइसोमर। और इसको मैं बना दूं ऐसा अगर, ये Cl है, ये Cl है, बेंजीन ऐसा है, ठीक है। तो अब ध्यान से देखना यहां पर, क्योंकि, क्योंकि पैरा आइसोमर क्या बोल रहा है, हाई मेल्टिंग पॉइंट है। क्यों है? क्योंकि यहां पे अगर मैं देखूं, अगर ऐसा एक्सिस बनाऊं, एक्सिस बनाऊं तो यहां पे प्लेन ऑफ द सिमेट्री यहां पर भी सेम है, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों साइड इक्वल है, ठीक है, left side equal to right side है। अगर दोनों ही इक्वल है, आइसोमर है, तो इसलिए इसका क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट काफी ज्यादा होता है, प्लेन ऑफ द सिमेट्री पर है। लेकिन अगर मैं इसको ऐसा काटूं, देखो इसको मैंने अगर एक्सिस से ऐसा बांटा, काटा अगर, तो यहां पे ये अलग दिख रहा है और ये अलग दिख रहा है, तो डिफरेंट डिफरेंट दिख रहे हैं। सिमिलरली यहां पे अगर ऑर्थो की बात करूं तो यहां पर भी कोई सिमेट्री नहीं है, यहां पर भी कोई सिमेट्री नहीं है, समझ रहे हो, इन दोनों में कोई सिमेट्री नहीं है, इन दोनों आइसोमर में, लेकिन पैरा में सिमेट्री है। सिमेट्री के कारण क्या होता है, उसका मेल्टिंग पॉइंट काफी ज्यादा हाई हो जाता है। क्लियर है? चलिए, they are insoluble in water but soluble in organic solvent such as ethyl alcohol, diethyl ether. यहां पे इसका रीजन क्या है, सिंपल सी बात है, आपको बेंजीन दिख रहा है, बेंजीन की जो रिंग है वो नॉन पोलर है, तो वाटर के अंदर कैसे सॉल्युबल होगी? Water is a polar solvent, like dissolve like जैसा फिनोमेना होता है, जिसके कारण क्या होगा, जो जैसा है उसमें घुलेगा। तो ये ऑर्गेनिक है तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ही घुलता है। क्लियर है? तो ये Physical Properties of HaloArenes हो गया, और इसकी प्रिपरेशन जो हो गई, इसकी केमिकल रिएक्शंस है वो आगे कवर होती ही रहेंगी, क्योंकि आगे आपका और भी ऑर्गेनिक बचा हुआ है, खत्म नहीं हुआ है, तो उसमें अपन करते ही रहेंगे। क्लियर है? चलिए, तो ये थी अपनी बात है जिसमें मैंने आपको ई टू ई वन के बारे में बताया, जिसमें आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है थोड़ी थोड़ी सी बस याद रखनी है कि वो S N one S N two जैसे ही सिमिलर है, लेकिन बेस लिए जाते हैं, ठीक है। एक में स्ट्रॉन्ग बेस लिया जा रहा है, ठीक है, और इसमें ई वन में क्या और एक में कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो रहा है। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखना है, और आपको HaloArenes में चीज़ें याद रखनी है कि कैसे आपका रिएक्टिविटी बढ़ती है, रिएक्टिविटी कम होती है। तो ये सब चीज़ों के बारे में अपन ने डिस्कस किया। मैं मिलूंगा आपसे आने वाले वीडियो में, और मैं मिलूंगा वहाँ LearnoHub फ्री पर best. Thank you so much, bye bye, ख्याल रखिएगा।